Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का नीट 24 Counselling के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। मैं आपको इस वीडियो में Step by step process बताऊँगा ताकि आपसे किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो। आप हर एक स्टेप को फॉलो करें, हर एक बॉक्स में क्या लिखना है ये मैं आपको बताऊँगा, कहाँ गलतियाँ होने की संभावना है, कौन से बॉक्स में आपको डाउट हो सकता है, कौन से Column में डाउट हो सकता है, ये मैं आपको इस वीडियो में Step by step आपको बताऊँगा, जिससे किसी प्रकार की आपकी कोई गलती नहीं होगी। तो MCC की वेबसाइट है mcc.nic.in पर जैसे ही हम विजिट करेंगे, यूजी medical पर क्लिक करने के बाद न्यू registration 2024 पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, अगर आपने पहले registration कर रखा है, मतलब इससे पहले registration कर दिया है 2024 के लिए, तो इसमें roll number, password, security pin डालना है, इसके बाद साइन इन करना है। लेकिन हम न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करेंगे क्योंकि पहले ही registration कर रहे हैं, फ्रेश registration कर रहे हैं, हमने अभी तक registration नहीं किया है। तो सबसे पहले न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार के इंस्ट्रक्शंस हमारे सामने शो होंगे। इसमें पासवर्ड कैसे चेंज करना है, पासवर्ड कैसे डालना है, इस प्रकार का नोटिस दिया गया है। ये I agree पर क्लिक करेंगे। जैसे ही I agree पर क्लिक करेंगे, न्यू कैंडिडेट registration का एक यहाँ फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसमें नीट रोल नंबर डालना है आपको, नीट एप्लीकेशन नंबर डालना है, कैंडिडेट नेम, मदर नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और फिर ये सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके यहाँ roll number, application number, candidate name, mother name, date of birth जो आपने फिल की है वहां शो हो जाएगी। जो आपने मोबाइल नंबर दे रखे हैं उसके थ्री लेटर यहाँ शो होंगे, ईमेल आईडी के थ्री लेटर यहाँ शो हो जाएंगे। उसके बाद में आपने पासवर्ड चूज करना है यहाँ। तो पासवर्ड यहाँ पर एक capital letter, small letter, special character और उसमें कोई ना कोई फिगर जरूर होना चाहिए। जैसा, जैसे कि मैं अपना नाम, मेरा टाइटल चोपड़ा है तो सी बड़ा कर दूंगा, H O P R A छोटा। इसके बाद में एक स्पेशल करेक्टर देना है, एट द रेट ऑफ लगा दूंगा या अंडर स्कोर लगा दूंगा। इसके बाद में आगे 2020 या फिर 2024 जो भी है वो मैं यहाँ सेलेक्ट कर लूंगा पासवर्ड। और कंफर्म पासवर्ड में भी यही फिल करना है। सिक्योरिटी पिन जो यहाँ है वो सिक्योरिटी पिन डाल करके सबमिट एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप सबमिट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर यस करना है। तो जैसे ही आप यस करोगे, आपने जो नीट का फॉर्म फिल करते समय मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे रखा है उस पर ओटीपी जाएंगे। तो उस पर या तो आप मोबाइल पर ओटीपी आ गए तो मोबाइल वाले ओटीपी यहाँ डाल दीजिए, या फिर आपके ईमेल पर आए हैं तो ईमेल के ओटीपी यहाँ डाल दीजिए। दोनों में किसी एक के ओटीपी यहाँ डालने के बाद में सिक्योरिटी पिन जो यहाँ नीचे है वो फिल करेंगे और वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे इस प्रकार की स्टेप आपके पास आ जाएगी। तो आपने ऑथेंटिकेशन फॉर्म है वो कंप्लीट कर लिया है, यानी कि आपने जो ऑथेंटिकेशन है, जिसमें रोल नंबर आपने सही डाले हैं, नेम सही डाला है, वो सारा का सारा ये आपने फिल करने के बाद में ये फॉर्म सबमिट हो चुका है। अब ये फॉर्म पाँच स्टेप में और आगे फिल होना है। application form fill करना है आपने, क्वालिफिकेशन डालनी है, अप्लाई फॉर सिलेक्शन यानी Counselling के लिए कौन सी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, फिर कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है और फिर फाइनल सबमिट करके पेमेंट करने के बाद ये फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद 16 से आप चॉइस फिल कर सकते हैं। अब application form पर यहाँ क्लिक करेंगे तो जैसे ही application form पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका ये ऑथेंटिकेशन फॉर्म तो पहले कंप्लीट हो गया है, इसलिए यहाँ ग्रीन में दिखाई दे रहा है। application form पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो इस प्रकार का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इसमें जेंडर में आपका ने जो फॉर्म फिल करते समय जेंडर फिल किया था वो यहाँ ऑटोमेटिक आ जाएगा, इसमें आप चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पर नेशनलिटी भी ऑटोमेटिक ही आएगी जब आपने एनटीए का फॉर्म फिल किया था नीट का। इसके बाद रिलीजियन में आप हिंदू, मुस्लिम, सिख जो भी है वो यहाँ आप डाल सकते हैं, जो भी आपका रिलीजन है। इसके बाद कैटेगरी, यहाँ जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ डाल दें। मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि कैटेगरी में आप अपग्रेड कर सकते हैं। अपग्रेड का मतलब जिन कैंडिडेट की EWS, OBC, SC, ST category है वो जनरल कैटेगरी से Counselling करवा सकते हैं अगर उनके पास में सर्टिफिकेट नहीं है। अगर सर्टिफिकेट है आपके पास में, वैलिड सर्टिफिकेट है, तो यहाँ अपने कैटेगरी फिल कर दीजिए। अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो यहाँ दो ऑप्शन आएँगे, आपकी कैटेगरी आएगी और उसके साथ जनरल कैटेगरी शो होगी, तो आप अपनी कैटेगरी यहाँ डाल दीजिए। उसके बाद में पीडब्ल्यूडी अगर कैंडिडेट हैं तो यहाँ यस कीजिए, अदरवाइज यहाँ नो कर दीजिए। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप एएफएमसी के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ करना चाहते हैं तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। एएफएमसी का मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं, यहाँ आप यस करेंगे तो एएफएमसी के पास आपका नाम पहुँच जाएगा और फिर आगे की Counselling एएफएमसी के द्वारा ही होगी। अगर यहाँ आप यस करते हैं तो आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आपके पेरेंट हैं वो इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में रिटायर्ड या सर्विस कर रहे हैं, तो अगर रिटायर्ड और सर्विस में हैं तो यस कर दीजिए, अदरवाइज यहाँ नो करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका application form यहाँ कंप्लीट हो चुका है, यानी कि application form का स्टेप कंप्लीट हो चुका है। प्रीवियस ईयर में, सॉरी प्रीवियस स्टेप में जाकर के ये आप इसमें एडिट कर सकते हैं। अब यहाँ आपको क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ डालनी है, तो क्वालिफिकेशन डिटेल में इस प्रकार का आपका शो होगा। यहाँ स्कूल ऑब्लिक के स्टेट में जैसे ही आप सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे आपके पास यहाँ चार ऑप्शन दिखाई देंगे, जामिया इस्लामिया, इसके बाद एनसीटी ऑफ दिल्ली, एमयू और अदर्स। अगर आपने जामिया से ट्वेल्थ पास कर रखी है तो यहाँ जामिया का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। आपने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से कर रखा है तो एनसीटी ऑफ दिल्ली सेलेक्ट करना है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से कर रखा है तो AMU सेलेक्ट करना है। अगर इन तीनों से नहीं कर रखा है तो अदर यहाँ आपको सेलेक्ट करना है। जब आप यहाँ अदर सेलेक्ट करते हैं तो ये जो स्कूल ऑब्लिक स्टेट का ऑप्शन है ये आगे शिफ्ट हो जाता है। वहाँ पर आप स्टेट का नाम लिख सकते हैं। अगर आपने स्कूल का भी नाम लिख दिया है स्टेट के साथ में तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आप स्टेट का नाम लिख सकते हैं वहां पर। इसके बाद में पासिंग स्टेटस देना है, पास्ड आता है उसमें, और इसके बाद पासिंग ईयर्स देना है, कौन से ईयर में आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है उसके रोल नंबर देने हैं, और कौन से स्टेट से पास की है यहाँ स्कूल का एड्रेस देना है, नाम और एड्रेस देना है, और यहाँ पर स्कूल के पिन कोड देने हैं। पिन कोड वो होते हैं जो पोस्टल कोड होते हैं, जो पोस्ट ऑफिस के कोड होते हैं, छह डिजिट में होते हैं, वो यहाँ पर आपको डालने हैं। इसके बाद में आपको सब्जेक्ट वाइज डिटेल डालनी है। सब्जेक्ट वाइज में फिजिक्स के यहाँ पास ऑप्शन आ जाएगा, क्लिक करेंगे तो मैक्सिमम मार्क्स जैसे 100 का है या 150 का है तो आपका फिजिक्स का कितने का पेपर था ट्वेल्थ क्लास में वो यहाँ फिल कर देंगे, और कितने मार्क्स आपने गेन किए हैं वो यहाँ फिल कर देंगे। इसके बाद में जैसे ही आप फिल करेंगे उसके बाद में नीचे आपकी डिटेल आ जाएगी कि आपके सब्जेक्ट में टोटल कितने का है, तीनों सब्जेक्ट का टोटल कितना है, आपने ऑब्टेन कितना किया है और परसेंटेज आपकी क्या है यहाँ शो कर देगा उसमें। यहाँ AIIMS का भी यहाँ दिखाया गया है, AIIMS इंस्टीट्यूट के लिए कि भाई AIIMS इंस्टीट्यूट के लिए जो आपकी क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 60 परसेंट चाहिए, एससी एसटी ओबीसी के लिए 50 परसेंट चाहिए, पीडब्ल्यूडी जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 45 परसेंट चाहिए, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी ओबीसी के लिए भी 45 परसेंट चाहिए। ये कंडीशन यहाँ दे रखी है। इसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है आपको। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये Counseling की अप्लाई फॉर के ऑप्शन आ जाएंगे, मतलब कि आपको कौन सी Counseling के लिए अप्लाई करना है ये मैं आपको आगे और बता देता हूं। अगर इसमें आप जैसे जामिया सेलेक्ट करते हैं, एनसीटी ऑफ दिल्ली सेलेक्ट करते हैं, AMU सेलेक्ट करते हैं, तो जैसे मान लो आप एनसीटी ऑफ दिल्ली यानी ग्यारहवीं बारहवीं आपने दिल्ली से किया है तो आप यहाँ एनसीटी ऑफ दिल्ली सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही सेलेक्ट करेंगे ये डिटेल तो आपको देनी है, इसके साथ साथ आपको यहाँ पर भी ये लिखना है कि ग्यारहवीं बारहवीं आपने दिल्ली से कर रखी है, पास कर रखी है। यहाँ यस करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में फिर ये ऑप्शन आ जाएंगे Counseling के लिए कौन सी Counseling के लिए अप्लाई करना है। तो आपके लिए ऑल इंडिया तो रहेगा ही, उसके बाद open seat AIIMS, JIPMER, BHU, AMU ये तो रहेगी ही। इसके बाद बीएससी नर्सिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, DU/IP के लिए कर सकते हैं। अगर आपने दिल्ली से ग्यारहवीं बारहवीं कर रखी है तो आप यस ऑप्शन दोगे तभी यहाँ DU/IP कोटा आएगा। यहाँ डीम्ड में आप अप्लाई कर सकते हैं और एएफएमसी के लिए अप्लाई कर सक कर दिया है आपने पहले ही उस समय ऑप्शन कर दिया है, तो यहाँ हाईलाइट नहीं हो रहा है वो ऑप्शन। तो यहाँ पर आप Counseling के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किस किस के लिए करना है। जिन्होंने दिल्ली के अलावा पास कर रखी है ट्वेल्थ क्लास तो उनके लिए ये ऑप्शन शो होंगे। ऑल इंडिया का ऑप्शन शो होगा, ओपन seat का AIIMS JIPMER के लिए, बीएससी नर्सिंग के लिए, डीम्ड के लिए ऑप्शन यहाँ शो होगा आपका। तो अगर जो कैंडिडेट अदर स्टेट के हैं उनको ये दो तो सेलेक्ट करना ही चाहिए, यानी ऑल इंडिया 15% और ओपन seat, ये government के लिए है। अगर आप डीम्ड में admission लेना चाहते हैं तो यहाँ डीम्ड भी सेलेक्ट करेंगे। अब मैं आपको यहाँ fees बता देता हूं। अगर आप ये तीन ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, जैसे ऑल इंडिया की Counseling करवाना चाहते हैं 15% की, ओपन seat की भी करवाना चाहते हैं AIIMS JIPMER की और बीएससी नर्सिंग की, ये तीनों अगर आप सेलेक्ट करते हैं अदर स्टेट के कैंडिडेट, तो उनकी fees पाँच सौ रुपए तो ये लगेगी, आपकी registration fees लगेगी और पांच हजार रुपए लगेगी जो सिक्योरिटी fees है, वो कैटेगरी के अकॉर्डिंग है। मैं आपको ये ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी की fees बता रहा हूं। अगर जनरल कैटेगरी के से हैं तो वन थाउजेंड रुपीज आपकी fees लगेगी और टेन थाउजेंड रुपीज आपके सिक्योरिटी मनी लगेगी। ये उसके अकॉर्डिंग आएगा जो आपने कैटेगरी फिल कर रखी है। अगर आप डिम्ड में ऑप्शन लेते हैं, यहाँ डिम्ड सेलेक्ट करते हैं, all india quota भी सेलेक्ट करते हैं, ओपन भी सेलेक्ट करते हैं, बीएससी नर्सिंग भी करते हैं, डिम्ड भी सेलेक्ट करते हैं अदर स्टेट वाले कैंडिडेट, तो यहाँ आपको दो लाख पांच हजार रुपए डिपॉजिट करने होंगे। दो लाख आपकी सिक्योरिटी मनी होगी और पांच हजार रुपए ये registration fees होगी। तो ये कैंडिडेट ऑल इंडिया के लिए भी Counselling करवा सकते हैं, उसको अलग से कोई नहीं देना दो लाख पांच हजार के अलावा, और ये बाकी सारी Counselling करवा सकते हैं। अगर दिल्ली स्टेट से हैं, government कोटा लेना चाहते हैं, तो फिर आपकी जो जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए ग्यारह हजार रुपए जमा होगी और ओबीसी, एससी, एसटी के लिए पचपन सौ रुपए यहाँ जमा होगी। अगर आप दिल्ली स्टेट से हैं और ये सारे सेलेक्ट ऑप्शन कर रहे हैं, डिम्ड भी कर रहे हैं, तो फिर आपकी दो लाख पांच हजार रुपए यहाँ डिपॉजिट होगी fees टोटल की। तो ये fees डिटेल मैंने आपको सारी बता दी है यहाँ पर। अब हम आगे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालेंगे। यहाँ आप विलेज नेम डाल सकते हैं, आ, पुलिस स्टेशन वगैरह की यहाँ डिटेल डाल सकते हैं, विलेज पोस्ट ऑफिस की detail, country, state, district, pin code, ये सारे डालने के बाद अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर भी डाल सकते हैं, अल्टरनेट ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। आ, तो ये कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस हो गया। अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी सेम ही है तो इस पर आप टिक कर दें यहाँ, अगर अलग है तो यहाँ अलग डिटेल डाल दें। सेव एंड सबमिट पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर। तो जैसे ही सेव एंड सबमिट पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल शो हो गई है, यानी कि आप प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट में आ गए हैं। यहाँ पर आपके यहाँ आपने पूरा चेक करना है एक बार, कोई मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आपकी मिस्टेक होती है तो आप प्रीवियस स्टेप में जा सकते हैं। नीट रोल नंबर एक बार चेक कर लें, application number, candidate name, father name, mother name, date of birth, gender, nationality, ये सारे एक बार चेक कर लें। इसमें आपकी रैंक क्या है यहाँ शो हो जाएगी। उसके बाद में पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट यस नो हो जाएगा। आपने एफएमसी के लिए सिलेक्ट किया है, यस हो जाएगा। क्वालिफिकेशन डिटेल में आपकी सारी डिटेल यहाँ आ जाएगी स्कूल की, वहां चेक कर लें। आपके मार्क्स भी चेक कर लें मार्कशीट के अकॉर्डिंग, और उसके बाद में आपने किस Counselling के लिए अप्लाई किया है ये जरूर चेक कर लें आप। आपने ओपन seat के लिए क्या है, ऑल इंडिया के लिए, एएफएमसी के लिए क्या है, अगर डीम्ड के लिए करना चाहें तो उसके लिए भी कर सकते हैं। आपकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो एक बार चेक कर लें। उसके बाद में आप अगर इनमें कोई दिक्कत है तो आप प्रीवियस स्टेप में जा सकते हैं यहाँ। अगर इनमें कोई आपको एडिट करना है तो आप प्रीवियस स्टेप में यहाँ से चले जाएंगे। अगर बिल्कुल सही है, सब आपने तीन बार चेक कर लिया है इसको, तो डिक्लेरेशन के बॉक्स पर आपने चेक करना है, यहाँ टिक कर देना है और फिर सेव एंड फाइनल सबमिट पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आपको शो होगा। तो ये यहाँ पर आपको पे registration fees करनी है। यहाँ पर जब तक आप registration fees पे नहीं करेंगे तब तक आप चॉइस फिल नहीं कर पाएंगे। ये उसके बाद में 16 के बाद शो होगी। Available choice, filled choice, unfilled choice, choice locking status, ये सब आपको 16 के बाद शो होगा यहाँ पर।
अब यहाँ पे registration fees पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी fees दिखाई देगी। वो आपने कौन सी Counselling के लिए अप्लाई किया है, डीम्ड के लिए किया है, तो यहाँ दो लाख पांच हजार रुपए शो करेगा। अगर आप government के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ईडब्ल्यूएस और जनरल से हैं, तो ग्यारह हजार रुपए शो करेगा यहाँ पर। और ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट हैं तो पचपन सौ रुपए यहाँ शो करेगा। ऑनलाइन पेमेंट पर यहाँ क्लिक करेंगे, I agree पर क्लिक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो ये सारे आपके पास पेमेंट गेटवे हैं, इनमें किसी एक पर क्लिक कर देंगे। मैं यहाँ पर H D F C bank gateway पर क्लिक करता हूँ, प्रोसीड फॉर पेमेंट पर यहाँ क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे, आप क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं और यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात यहां बता देता हूं, आपने क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड, उस क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से पेमेंट करना है कि जो पांच छह महीने बाद ये आपका पेमेंट आएगा तब फंक्शनल रहे। अगर आपके डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की डेट एक्सपायर जल्द होने वाली है तो आप किसी दूसरे एटीएम से या फिर क्रेडिट कार्ड से यहाँ पेमेंट करें ताकि उसकी डेट आगे तक रहे और आपका पेमेंट आ जाए, नहीं तो आपका पेमेंट फंस जाएगा, आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। इसलिए आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट कर रहे हैं तो वो जल्द एक्सपायर होने वाला नहीं होना चाहिए, वो उसकी डेट एक्सपायरी डेट ज्यादा होनी चाहिए, तकरीबन छह सात एक साल तो होनी ही चाहिए, इतना तो होना चाहिए उसमें। नेट बैंकिंग से करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं तो सबसे अच्छा तरीका है आप यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे वगैरह, गूगल पे वगैरह सबके पास होता है, तो इससे आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ जो पेमेंट जिस अकाउंट से करेंगे उसी अकाउंट में आपकी सिक्योरिटी मनी वापस आएगी। सिक्योरिटी मनी ईडब्ल्यूएस और यूआर की कंडीशन में टेन थाउजेंड वापस आती है, ईडब्ल्यूएस और यूआर की टेन थाउजेंड आती है, ओबीसी एससी एसटी की फाइव थाउजेंड आती है। इसमें डीम्ड की कंडीशन में टू लाख रुपीज यहाँ आती है वापस सिक्योरिटी। अब हम आगे बात करें यूपीआई की, तो यूपीआई का मैं सेलेक्ट कर रहा हूं यहाँ ऑप्शन, तो यहाँ यूपीआई आईडी में यहाँ फिल कर दूंगा, वेरीफाई वीपीआई पर क्लिक करूंगा तो जिसके नाम से ये फोन पे है वो यहाँ नाम शो कर देगा। उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करूंगा तो ये पेमेंट हो जाएगा, और जैसे ही ये पेमेंट हो जाएगा उसके बाद में हम वापस उसी पेज पर आ जाएंगे जहां से हमने सबमिट किया था। अगर उस पेज पर आप नहीं आते हैं तो आपको आगे पेमेंट होने के बाद में आगे फिर से न्यू registration पर क्लिक करना है। न्यू registration पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपने जो डिटेल्स देनी है वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। न्यू registration के बाद में आपने आ, क्लिक करना है। न्यू registration पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद में यूजर आईडी पासवर्ड देना है आपने, आ, जो रोल नंबर है और वो पासवर्ड आपने देना है। पासवर्ड देने के बाद में आपने कैप्चा डालने के बाद में सबमिट करना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे आपके मोबाइल पर कोड आएगा और वो कोड आने के बाद में आप लॉगिन हो जाएंगे और लॉगिन होने के बाद आप फिर इसी पेज पर पहुंच जाएंगे। जो मैं आपको ये पेज बता रहा हूं, ये पेज पर आप यहाँ पहुंच जाएंगे। उसके बाद में आपने इसका कैंडिडेट प्रोफाइल पर क्लिक करना है और इसका प्रिंट ले लेना है। डाउनलोड कैंडिडेट प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा और उस पर आपने कैंडिडेट प्रोफाइल पर क्लिक करके इसका प्रिंट लेकर फ्यूचर रेफरेंस के लिए आपने रख लेना है। प्रिंट भी अगर आप नहीं ले पा रहे हैं तो फिर आप उसको मोबाइल में या लैपटॉप में सेव करके रख लें या fees पेमेंट का भी आप प्रिंट करके रख लें। इसके बाद में मोबाइल नंबर आपके ऑलरेडी वेरीफाई हो चुके हैं क्योंकि उस पर एक बार एसएमएस आ चुका है। यहाँ आप ईमेल आईडी भी वेरीफाई कर सकते हैं। वेरीफाई योर ईमेल आईडी पर क्लिक करेंगे, आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी यहाँ फिल करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी भी वेरीफाई हो जाएगी, तो वो कर सकते हैं। अदरवाइज ये कोई जरूरी तो इतना नहीं है, आपके मोबाइल नंबर वेरीफाई हो गए यहाँ पर। तो इस प्रकार से आप registration कर सकते हैं। ये मैंने पूरा आपको प्रोसेस बता दिया है यहाँ पर। उसके बाद में आप सक्सेसफुली यहाँ लॉग आउट कर सकते हैं यहाँ पर। अब चॉइस फिल 16 से होगा तो हम आपको बता देंगे कि कैसे आपने चॉइस फिल करना है, उसका पूरा प्रोसेस बता देंगे, कैसे अवेलेबल चॉइस फिल चॉइस कैसे शो होगी, आपने कैसे चॉइस फिल करना है, उसका भी प्रोसेस मैं 16 को आपको बता दूंगा यहाँ पर। तो अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे तीन बुक अवेलेबल हैं। MCC की बुक है और ऑल इंडिया जिसमें Counselling के बारे में बताया गया है, स्टेट की बुक है और ayush वेटनरी की बुक है जिसमें सब कुछ समझाया गया है, चॉइस लिस्ट भी दी गई है। और इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही कोई अपडेट होगी हम आपको वीडियो बना के बता देंगे यहाँ पर। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।